नमस्ते विद्यार्थी मित्रो पीय नमर्सी हाई स्कूल ना ई लर्निंग क्लासिस मा आपनू स्वागत छे आजे हुँ तमारी सम्मक्ष गुजराती दिशयना व्याकरण विभाग मा समास अने तेना प्रकारों नी समझुती आपिश सव प्रथम समास एटलेशूं ते जानिये बेके तेथी वदू शब्दों के पदो जुडाईने एक पद के सब्द बने त्यारे ते प्रक्रियाने भाचानी अंदर समास कहवामा आवेशे उदाहरन तरीके राम सीता तेनों विग्र करशूं तो थसे राम अने सीता त्यार वाच्चे चोमासूं तेनों विग्र थसे चार मासनों समुहूँ शब्दों वच्चे संबंद के संदर्व दर्शावता प्रत्याई के शब्दोंनों समासमा लोप थैलो होई छे समासना शब्दने छुटा पाडी लोब पामेलो प्रत्याय के शब्द उमेराता शब्दनो अर्थ स्पष्ट थाये छे टूंकमा समास एटले नमबर एक, बे के वधारे शब्दों ना संयोग थी, थैलो शब्द ते समास नमबर बे, बे के वधू शब्दों भेगा थाया ते समास नमबर त्रण, समासनी संधी छुटी पाडीये तो सम एटले साथे अने आस एटले बेसवूं सब्दोंनू एक साथे बेसवूं एनू नाम समास हवे समासमा पूर्वपद अने उत्तरपद कोने कहवाए तेनी समझूती मिडविये पूर्वपद एटले के समासना शब्दों मा जे शब्द प्रथम होए ते पूर्वपद कहवाए उदाहरं तरीके राम सीता तेमा प्रथम पद राम छे तो राम पूर्व पद थसे उदाहरं जो ये तो राम सीता तेमा सीता ए उत्तर पद थसे हवे विग्र एकले शूं ते समजिये, समासना शब्दोंने छुटा पाडवानी क्रियाने समासनो विग्र कैवामा आवे छे टूंक मा सामासिक पदना स्चब्दोंने छुटा पाड़ी ने समझाववानी प्रक्रियाने समासनो विग्र कैवामा आवे छे उदाहरन जोईये तो दही बड़ा तेनो विग्र थशे दही मा बोडेला बड़ा सु केशी सारा केश जेना छे ते एटले के आ सब्दो ने समझवा माणे छुटा पाड़वानी जे प्रक्रिया होए तेने विग्र कैवामा आवे छे હवે જોઈશું સમાસના પ્રકાર જેમાં પ્રથમ પ્રકાર છે દવંદ સમાસ દ્વંદ એટલે જોડ્કું દ્વંદ સમ दोने अलग करवा माटे वच्चे जे प्रत्य उमेराय चे ते छे अने ने के अथवा हवे उदारन द्वारा विगतमा समझूती मिडविए हाथ पग तेनू विग्र थशे हाथ अने पग रात दिवस तेनू थशे रात अने दिवस चा पाणी चा अने पाणी लाभा लाब लाब अने अलाब सुख दुख सुख अने दुख शाक भाजी शाक अने भाजी बे त्रण बे के त्रण दस बार दस के बार सूर्य चंद्र सूर्य अने चंद्र तो आरीते दवंद समास मा तेनों वीग्र करती वकते अने ने के अथवा जेवा प्रत्ययो उमेरवामा आवे छे अने तेना दवारा दवंद समास बने छे त्यार बाद समासनों बिजो प्रकार छे तत्पुरुस समास जे समासना पूर्वपद अने उत्तरपद विभक्तीना प्रत्याइथी जुडायला होए तेने तत्पुरुस समास कहवामा आवे छे समास ना बनने पदो जे विभग्तीना प्रत्य थी जोडायला होई ते प्रमाने जेते विभग्तीना तत्पुरुस समास तरीके ते ओडखाय छे आ समास मा उत्तरपद प्रधान अने पूर्वपद गोण होई छे ईले के अहीं जे बे पदो छे ते विभक्तिना संबंद थी जोडायला होई छे, तेमा विभक्ती प्रत्ययों उमेरवामा आवे छे उदाहरण जोई एतो सत्याग्रह, तेनू थसे सत्यनो आग्रह, अहीं बे शब्दोने जोडवामाटे वचे नो प्रत्यय उमेरायों छे पद थी भ्रश्ट, देहांत, देहनों अंत, रस भीनू, रस वडे भीनू, हस्त लिखित, हस्त वडे लिखित, वर माडा, वर माटे माडा, देवालय, देवोनू आलय, देश सेवा, देशनी सेवा, वन्वास, वन्मा वास, प्रभु पृती, तेनो विग्रखशे प्रभुनी प्रिती तो आरिते तत्पुरु समास मा तेनो विग्र करती वक्ते विभक्ती प्रत्ययो जोडवामा आवे छे अने आ विभक्ती प्रत्ययो जोडवा थी तत्पुरु समास बने छे त्यार बाद समासनों त्रिजो प्रकार छे उपपद समास, आ समासमा पुर्वपद अने उत्तरपद विभक्तिना प्रत्य ही जोडाला होई छे, परंतु उत्तरपद एक्रिया पद पर्थी उत्री आवेलूं होई छे, जे क्रियानों अर्थ सुचवे छे, एले के उमेराये छे, आ समासमा जियारे विग्र करिये, त्यारे तेनी पाछड एटले के उत्तरपद मा नार प्रत्य उमेरवामा आवे छे, अने ते कोई क्रिया दर्शावतु होई छे, उदाहरन जोईये तो, व्याज खोर, तेनों विग्र थशे, व्याज ने खानार, दुरंध दुराने धारन करनार, पंकज, पंकमा जन्मनार, गीरिधर, गीरीने धारन करनार, भूचर, जमिन पर फरनार, वसुधा, वसुने धारन करनार, नर्मदा, आनंद आपनार, पगर्खा, पगनू रक्षन करनार, क्या ही उधारण द्वारा अपड़े समझूती मिडविये तो तेमा जे उत्तरपद छे ते कोई क्रिया दर्शावे छे अने तेमा नार प्रत्याए उमेरायो छे जिनाकार्णे ते उपपद समास बन से हवे आगणनो समास नो प्रकार छे कर्मधारै समास आ समास मा पूर्वपद अने उत्तरपद प्रथम विभक्ति थी जोडायला होई छे तेमा एक पद विशेशन अने बिजू पद नाम होई छे एटले के पहलू पद ए बिजा पदनू विशेशन होई छे अहीं एक जे पद हचे ते विशेशन एटले के विशेशता दर्शावनारू पद असे औने बिजू पद ते नाम होई छे उदाहरण जोईए भव्य मूर्ति भव्य एवी मूर्ति एटले के अहीं मूर्ति तो छे पन ते केवी छे भव्य तो ते तेनी विशेशता दर्शा ते विशेशन छे अन विजू पद छे ते नाम छे त्यार बाद विजू धारण छे चंद्र मुख तेनू थशे चंद्र जेवू मुख सूर्य देव सूर्य एवा देव वायू वेग तेनों विग्र थाशे वायू जेवो वेग अहीं वेग तो छे पण केवो छे वायू जेवो तो ते तेनी विशेश्ता दर्शावे छे पितामबर तेनू थाशे पीडू वस्त्र भाशांतर तेनू विग्र थाशे अन्य भाशा काजड गेरू काजड जेवू गेरू एटले के ही गेरो कलरतों चे पण केवो छे काजड जेवो तो आरिते एक पद विशेशन अने बिजु पद नाम दर्शावे छे तो त्यारे कर् कर दो कर दो हर।